बिना एक रुपए खर्चा किए अगर आपके पास कोई एक सस्ता फोन है, उस फोन को आप महंगे वाले टैबलेट में कन्वर्ट कर सकते हो। और जी हाँ, उसके लिए आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज नहीं करना है, कोई वेबसाइट पर नहीं जाना है, सिर्फ एक सेटिंग करना है। आपके फोन में वो सेटिंग छुपा हुआ है, वो सेटिंग मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। बस उसे आप ऑन करना और ये जो फोन है ये टैबलेट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो कैसे ये सब कुछ होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट सेक्शन में नाइस, ऑसम या फिर जो भी लिखना चाहो वो लिख डालना, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूं उस सेटिंग के बारे में कि वो सेटिंग आपके फोन में कहां पर है और किस तरह से उसे ऑन करना है, ठीक है। अब यहां पर आपके फोन में जो सेटिंग होता है, जो मेन ऑफिशियल सेटिंग होता है, आपको इसे ओपन कर लेना है। अब ओपन करने के बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर अबाउट फोन का, ठीक है। अबाउट फोन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन जो आप ये देख रहे हो, ये जो आप देख रहे हो, इस पर आपको क्लिक कर कर इसे ओपन कर लेना है। अब जैसे इसे आप ओपन करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है बिल्ड नंबर का, ठीक है। ये जो बिल्ड नंबर देख रहे हो, इस पर आपको सात बार क्लिक करना है। सात बार क्लिक करोगे आपके फोन में एक नया सेटिंग जो है वो ओपन हो जाएगा, जिसका नाम है डेवलपर ऑप्शन, जो कि मेरे फोन में ऑलरेडी जो है वो, वो एक्टिवेट है। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, सिंपल डेवलपर ऑप्शन को ओपन कर लूंगा। ये देखिए यहाँ पर नीचे में रहता है ये डेवलपर ऑप्शन, किसी किसी के फोन में जो वो एसेसिबिलिटी के अंदर रहता है, ठीक है। तो वो आप अपने फोन में देख लेना कि आपके फोन में ये डेवलपर ऑप्शन कहाँ पर है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर नीचे आओगे, ठीक है, यहाँ पर नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक मिलता है मिनिमम विड्थ के नाम से एक ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पर ये देखो, अगर आपको ये चीज नहीं मिलता, आपको अपने फोन में डेवलपर ऑप्शन नहीं मिलता है, ठीक है, तो आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको सिंपल यहाँ पर जो सर्च आइकन है, ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है और लिखना क्या है, यहाँ पर लिखना है smallest, smallest S M A double L E S T width, ठीक है। ये मैंने यहां पर लिख दिया। अब उसके बाद यहां पर देख सकते हो ये आपके फोन में आ जाएगा। बस आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये डायरेक्टली जो है वो उस पेज पर भेज देगा आपको और यहाँ पर नीचे में आप देख सकते हो ये यहाँ पर शो हो रहा है। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। ये आप अपने फोन में स्क्रीनशॉट ले लो और अगर ना हो पाए तो इसे आप कहीं पर लिख लो या फिर कॉपी कर लो, ठीक है। इसे कॉपी कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको जो है आ, लिखना है 820 नंबर लिखना है, 820 लिखकर और इसे ओके पर क्लिक कर देना है।
और यहाँ पर भाई साहब आप लोग देख सकते हो कि मेरा जो फोन है वो टैबलेट में कन्वर्ट हो चुका है। बिल्कुल हूबहू ऐसा लग रहा है कि मैं एक टैबलेट यूज कर रहा हूं। और यही नहीं, सिर्फ छोटा-छोटा जो फॉन्ट है वो नहीं हुआ है, बल्कि सारा कुछ जो भी आप देखोगे, ये देखिए नोटिफिकेशन पैनल कुछ इस तरह का हो गया मेरा चेंज। और उसके बाद अगर मैं यूट्यूब ओपन करूं तो यूट्यूब भी कुछ इस तरह का, जैसे टैबलेट में ओपन होता है कुछ इस तरह से यहाँ पर भी ये ओपन हो चुका है, कुछ अलग टाइप का, कुछ यूनिक टाइप का, जैसा टैबलेट में होता है। ये सारा कुछ आप लोग देख लो, ये जितना भी है, ये नीचे देखो, ये सारा जो सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन जो होता है वो सारा कुछ जो वो चेंज हो चुका है। और यही नहीं, अगर मैं इसके अंदर ओपन करता हूँ क्रोम ब्राउजर, तो जैसे डेस्कटॉप मोड में होता है कुछ इस तरह से, जैसे आपने कंप्यूटर में देखा होगा ऊपर यहाँ पर सर्च वगैरह करने का ऑप्शन, देखिए ये जो है आप यहीं से कट कर सकते हो, ठीक है, नया नया जो है वो पेज आप ओपन कर सकते हो। और ये कुछ इस तरह से बिल्कुल अच्छी तरह से ये बात चेंज हो चुका है और बिल्कुल टैबलेट की तरह यहाँ पर लग रहा है। हर एक चीज आप अपने फोन में गैलरी ओपन कर लो या फिर कुछ ओपन कर लो या फिर आप जो है वो सेटिंग्स ओपन कर लो, सारा कुछ आप देखोगे कि आपके फोन में चेंज हो गया है और एक अलग टाइप का फील आएगा, लगेगा कि आप जो एक टैबलेट यूज कर रहे हो, एक महंगे वाला टैबलेट यूज कर रहे हो सस्ते फोन में, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं, अगर मान लीजिए कि इसे डीएक्टिवेट करना है, मान लीजिए इसे हटाना है और अपना जो पहले मेरा नॉर्मल फोन था कुछ उस तरह से पहले जैसा करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आप अपने फोन में सेटिंग्स को ओपन कर लेना। सेटिंग्स ओपन करने के बाद जो आपने लिखा था स्मॉलेस्ट विथ, आपको उसे सर्च कर लेना है, ठीक है, और उसी के अंदर आ जाना है मिनिमम विथ के अंदर, और यहाँ पर देख सकते हो नीचे में आ चुका है। अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पर आपको वो लिखना है जो आपके फोन में था। मेरे फोन में जो नंबर था 411, हर फोन का अलग अलग होता है, आपके फोन में ती-, अ, साढ़े तीन सौ हो सकता है या फिर 300 हो सकता है। वो आप अपना स्क्रीनशॉट, इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना, या फिर जो पहले आपके फोन में था वो आप कहीं पर लिख लेना, ठीक है। अब जैसे कि मेरे फोन में था 411 था, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, ओके पर अब क्लिक कर दूंगा 411 लिखकर, और जैसे मेरा पहले फोन नॉर्मल था उस तरह से यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। अब इस तरह से आप जो है वो यूज कर सकते हो बहुत ही सिंपल तरीके से। तो कैसा लगा ये सेटिंग मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और एक बार आप जरूर ट्राई करना अपने फोन में, क्योंकि अभी तक आपको कोई नहीं बताया होगा इस तरह का सेटिंग। मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट सेक्शन में नाइस ऑसम जो भी लिखना चाहो लिख देना, और मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। जय हिंद।